हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से Atul study सेंटर में स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको चार हेडिंग बताने वाला हूं जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे उम्मीद है आप सब लास्ट तक जरूर देखेंगे। इसमें हेडिंग में बता दूं क्या क्या है। ब्राउनी गति जो कि कई तीन चार चार सालों से पूछा चला आ रहा है। टिंडल प्रभाव सेम वही काम करता है अपना, द्रव स्नेही द्रव विरोधी है। छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं दो नंबर में, लेकिन चले जाते हैं हाथ से क्योंकि हम सब पढ़ते नहीं हैं छोटे क्वेश्चन को। और यह आपको आपके स्कूल में भी बताया गया होगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं भी बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप सब एंड तक जरूर देखना। चैनल पर फर्स्ट प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड बता दूँ मैं कि फिजिक्स का जो रहे उसको आपका वीडियो थोड़ी देर बाद आपको फिजिक्स का भी वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। देखिए ब्राउनी गति, ब्राउनी गति क्या होता है इसको बहुत ही अच्छी तरीके से समझेंगे। ब्राउनी गति मान लेते हैं कोई विलयन है, वो विलयन टेढ़े मेढ़े गति करता है। कैसे गति करता है भैया? टेढ़े मेढ़े, उल्टा सीधा गति करता है, उसे ही क्या कहते हैं हम? ब्राउनी गति। क्योंकि मैं अपने लैंग्वेज में बताता हूँ, लिखवाता हूँ किताबी भाषा, बताता हूँ अपनी भाषा, क्योंकि तुम सबको समझना हमारा ही भाषा आता है। देखिए अब मान लेते हैं ये कोई कण है, ध्यान समझिए। अब यहाँ से कोई गया, फिर गया, इधर गया, मतलब ये उल्टा सीधा क्या होता रहता है? गति करता रहता है। ये क्या करता रहता है? उल्टा सीधा गति करता रहता है। इसी को हम कहते हैं ब्राउनी गति। यहाँ पर आया, फिर यहाँ पर रुका, फिर आगे बढ़ा, फिर यहाँ पर रुका, फिर इधर गया, फिर यहाँ रुका, फिर यहाँ पर रुका होगा, इधर गया होगा, फिर इधर गया होगा, फिर नीचे की ओर गया होगा, फिर यहाँ पे रुका, फिर आगे गया। यही क्या होता है ब्राउनी गति। इसको आप कहेंगे अगर कि कोलाइडी विलयन के वह कण जो विभिन्न दिशाओं में, कुछ दिशा पक्का इसका कुछ नहीं, ये सर्व कुछ कि, कि, मतलब किधर भी चला जाता है। यही चीज़ कहा गया है कि ये ऐसे कण जो विभिन्न दिशाओं में टेढ़े मेढ़े तरीके से सदा गति करते रहते हैं, कणों की यह तीव्र टेढ़ी मेढ़ी गति को ही ब्राउनी गति कहते हैं। I hope जरूर समझोगे। अब इसको लिख के बता देता हूँ फटाक से क्या है कोलाइडी विलयनो। आपके सामने लिखूंगा ना, ज़्यादा समझ में आपको आएगा। कोलाइडी विलयन है ना, तो कोलाइडी विलयनों, कोलाइडी विलयनों के कण विभिन्न दिशाओं में, के कण भी कह सकते हैं ना, कण विभिन्न विभिन्न दिशाओं में, विभिन्न दिशाओं में क्या करते रहते हैं? टेढ़े मेढ़े, टेढ़े मेढ़े गत, टेढ़े मेढ़े तरीके से गति करते रहते हैं, तरीके से गति करते रहते हैं। समझ में आया? कोलाइडी, कोलाइडी विलयन के कण जो होते हैं वे विभिन्न दिशाओं में टेढ़े मेढ़े सदा गति करते रहते हैं और सीधे भी चलते हैं, ऐसी बात नहीं। देखो यहाँ से यहाँ तक सीधे गया तो यह, और इसी कण को यानी कि लिखो कणों की, कणों की तीव्र टेढ़ी मेढ़ी, तीव्र, तीव्र टेढ़ी, टेढ़ी मेढ़ी गति, गति ब्राउनी गति कहते हैं। टेढ़ी मेढ़ी क्या होता है? ब्राउनी, बड़ी मात्रा लगा देना यार ना, गति कहते हैं। I hope कि समझ में जरूर आया होगा ब्राउनी गति की यह टेढ़े मेढ़े हमेशा क्या करता रहता है? गति करता रहता है, और इसे क्या हम कहते हैं? ब्राउनी गति कहते हैं। अब हम सेकेंड हेडिंग देखेंगे, टिंडल प्रभाव। टिंडल प्रभाव, टिंडल प्रभाव क्या होता है? ध्यान से इसको भी समझिएगा, बहुत आसान तरीके से मैं समझाने वाला हूँ। जैसे मान लेते हैं कोई प्रकाश है, तीव्र प्रकाश की पुंज, जैसे ये मान लेते हैं, सपोज that यहाँ पर डायग्राम बनाता हूँ, ये प्रकाश की पुंज है, ध्यान समझिएगा, ये क्या है? तीव्र प्रकाश की पुंज है। अब यह क्या करेगा? यह सीधे जाएगा, तो यही तीव्र प्रकाश पुंज को इस विलयन में से प्रवाहित किया जाता है, ये भी एक प्रकार से विलयन हुआ, तो क्या होता है? प्रवाहित किया जाता है, तो विलयन के मार्ग में प्रकाश मार्ग में प्रकाशित नहीं होता है, यानी कि यह आगे जाके विलयन में से जब जाएगा, इधर से गया होगा, अब ये ऐसे सीधे, देखो ध्यान समझिए, मैं थोड़ा डायग्राम इस तरह बना दे रहा हूँ ना, इस तरह गया, इधर भी ऐसे बना दो, ऐसे निकल गया। यहाँ पर क्या है आपका? अंधेरा है, ये क्या है आपका? अंधेरा है। ये जो अंधेरा है इसे ही हम क्या कहते हैं? टिंडल कहते हैं। यही क्या है? यही भैया टिंडल है। समझ में नहीं आया? भले ही नहीं आया, अब समझो कि जब कोई प्रकाश, तीव्र प्रकाश कह सकते हैं ना, पुंज को किसी विलयन में से प्रवाहित किया जाता है, विलयन हुआ, क्या किया जाता है? उसे प्रवाहित किया जाता है। समझ में आया क्या किया जा रहा है? प्रवाहित किया जाता है, तो विलयन में प्रकाश का मार्ग प्रकाशित नहीं होता है। तो क्या होता है? प्रकाशित नहीं होता है, और इसी को हम क्या कहते हैं? टिंडल प्रभाव कहते हैं। चलो लिख के फिर आपसे मैं मिलता हूँ।
देखिए मैंने आपको अभी जस्ट समझाया, वही चीज़ मैं लिखा हूँ सेम, लेकिन बताता हूँ अपने लैंग्वेज में, समझा लिखता हूँ किताबी भाषा। अब देखिए समझिए, जब किसी अभिसारी तीव्र प्रकाश पुंज को वास्तविक विलयन में से प्रवाहित किया जाता था, कोई प्रकाश है ना, ये ये प्रकाशित है, यही तो प्रकाशित पुंज है, लिख लो प्रकाशित पुंज। तो प्रकाशित पुंज से जब विलयन में से प्रवाहित किया जाता है, क्या प्रवाहित किया जाता है? प्रकाश पुंज, ठीक है। तो विलयन में प्रकाश का मार्ग प्रकाशित नहीं होता क्योंकि अंधेरा रहता है, वहां पर प्रकाशित नहीं हो पाता। लेकिन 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 सुनो, किंतु जब उसी प्रकाश के अभिसारी अभिसारी प्रकाश की किरण पुंज को कोलाइडी विलयन में प्रवाहित करते हैं, कौन से विलयन में? कोलाइडी विलयन में प्रवाहित करते हैं तो प्रकाश पथ चमकने लगता है। यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर था आपका वास्तविक विलयन था, ये पॉइंट आप ध्यान दीजिएगा नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा भाई। यहाँ पर क्या था आपका वास्तविक विलयन में से जब प्रकाशित पुंज को प्रवाहित कराते हैं तो प्रकाशित नहीं होता, लेकिन जब अभिसारी प्रकाश अभिसारी प्रकाश की किरण पुंज को कोलाइडी विलयन, कहाँ पर? कोलाइडी विलयन में प्रवाहित करते हैं तो प्रकाश पथ चमकने लगता है। इसी घटना को हम क्या कहते हैं? टिंडल प्रभाव कहते हैं। I hope समझ में जरूर आया होगा। अब अगला हेडिंग अगले पेज में चलो मिलते हैं। देखिए अब आपका अगला हेडिंग है द्रव स्नेही कोलाइड। इसे आप कह सकते हैं उत्क्रमणीय कोलाइड। क्या कह सकते हैं? उत्क्रमणीय कोलाइड। क्या क्या कह सकते हो? उत्क्रमणीय कोलाइड कह सकते हो या कह सकते हो द्रव स्नेही कोलाइड। अब इसको समझते हैं पॉइंट इधर पॉइंट। देखिए इसमें क्या कह रहा है द्रव स्नेही कोलाइड में, ये वे पदार्थ होते हैं, ध्यान समझिएगा, जो द्रव के संपर्क में आते ही क्या होते हैं, आसानी से कोलाइडी विलयन बना लेते हैं। अब ठोस द्रव गैस तो आता ही होगा, बस इसमें मुझे सिर्फ यही पूछेगा कि द्रव स्नेही कोलाइड और द्रव विरोधी कोलाइड को उदाहरण देकर समझाइए, यही सिर्फ आएगा एग्जाम में और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो द्रव स्नेही कोलाइड और क्या है, द्रव विरोधी कोलाइड। तो द्रव स्नेही कोलाइड में लिखेंगे ये वे पदार्थ हैं या ये वे पदार्थ हैं, ठीक है, जो द्रव के संपर्क में आते ही, जो द्रव के संपर्क में आते ही आसानी से कोलाइडी विलयन बना लेते हैं, ठीक है। जैसे हो गया आपका स्टार्च हो गया, रबड़ हो गया, एल्युमिनियम हो गया, ये सब क्या है, द्रव स्नेही कोलाइड के अंतर्गत आता है। बस इसके बारे में इतना ही समझो, ज़्यादा बेटर रहेगा। लिखेंगे कैसे, लिखो ये वे पदार्थ है जो, छोटे में समझाता हूँ मैं, जो द्रव के संपर्क में, जो द्रव के संपर्क में आते ही आते ही क्या कर लेते हैं, आसानी से कोलाइडी विलयन बना लेते हैं, आसानी से कोलाइड विलयन बना लेते हैं, बना लेते हैं। समझ में आया? द्रव स्नेही कोलाइड क्या है? ये वे पदार्थ है जो द्रव के संपर्क में आते ही आसानी से क्या कर लेते हैं, कोलाइड विलयन बना लेते हैं। जैसे आपका क्या हो गया, जैसे हो गया आपका रबड़ हो गया, आपका एल्बुमिन हो गया, स्टार्च हो गया, गोंद हो गया, ये सब क्या है? ये सब द्रव स्नेही कोलाइड के अंतर्गत आते हैं। समझ में आया? द्रव स्नेही क्या, द्रव स्नेही क्या है? ये वे पदार्थ होते हैं जो द्रव के संपर्क में आते ही आसानी से कोलाइड विलयन बना लेते हैं। और जबकि द्रव विरोधी, अब यार आपको ऐसे ही देखते ही पता चल जाए कि द्रव स्नेही क्या होता है। अब देखिए सेम उल्टा है, ये द्रव विरोधी है कोलाइड, इसे आप अनुत्क्रमणीय, अनुत्क्रमणीय कोलाइड कह सकते हो, द्रव विरोधी को। ठीक है भाई, द्रव विरोधी कोलाइड को आप कह सकते हो। ये क्या है? ये वे पदार्थ होते हैं जो द्रव के संपर्क में आते ही शीघ्र कोलाइड विलयन नहीं बनाते हैं। समझ में आया? ये सिर्फ बना लेता था, यहाँ पर विलयन नहीं बनाते हैं, यही सिर्फ यहाँ पर चेंज करना है। लिख लो, ये वे पदार्थ है, ये वे पदार्थ है जो द्रव के, द्रव के संपर्क में आते ही, संपर्क में आते ही आसानी से, सेम वैसे काम रहेगा ना, या ऐसे कह सकते हैं ये वे पदार्थ जो द्रव के संपर्क में आते ही शीघ्र, आसानी से या शीघ्र क्या कर लेते हैं, कोलाइड विलयन नहीं बनाते, कोलाइड विलयन नहीं बनाते हैं, नहीं बनाते हैं। इसे आप क्या कहते हैं, द्रव विरोधी, यानी कि ये विरोध करता है द्रव का। अब जैसे ए जी ए you example, ठीक है, ये आप सब क्या है, ये धातु हाइड्रोक्साइड, ये सब ही क्या है आपका द्रव विरोधी है। I hope कि आप सबको जरूर समझ में आया होगा। द्रव विरोधी कोलाइड और द्रव स्नेही कोलाइड में अगर अंतर आपको जानना है तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं आपको सात आठ अंतर जरूर बता दूंगा। बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे उम्मीद है आप सबको समझ में आया तो प्लीज़ यार लाइक करिए, शेयर करिए, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करिएगा। धन्यवाद।